नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ आपके अपने channel AstroGgemini the cosmic healer में। आज मैं बात करने वाला हूं धनु राशि धनु लग्न वालों का नवंबर 2019 का महीना कैसा जाने वाला है। लग्न भाव में शनि, केतु और चंद्रमा विराजमान है, इसलिए मन में बहुत सारे डाउट्स आ सकते हैं। अगर लग्न भाव में ग्रहण दोष हो और विष योग भी हो तो ऐसी स्थिति में ब्रेन जो है बहुत कंफ्यूज रह सकता है और बहुत नेगेटिव थॉट्स दिमाग में आ सकते हैं। अगर आप अपने आप को पॉजिटिव रख सकते हैं, अपने फोकस को सही जगह पर लगाएंगे तो ये नेगेटिविटी कंप्लीटली चेंज होकर पॉजिटिव हो सकता है। ऐसा हो सकता है कुछ रहस्यमय बातें आपको पता लगे, ऐसा हो सकता है कुछ छिपे हुई बातें जो शायद आपके लाइफ में पहले कभी घटी हो, उसका आपको फिर से पुनर्अनुभव हो। जो लोग तंत्र मंत्र की दुनिया से कनेक्टेड हैं या जो लोग अकल्ट साइंस में इंटरेस्ट रखते हैं, उनके लिए ये योग काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। दूसरे भाव में कोई ग्रह नहीं है, द्वितीयेश लग्न भाव में विराजमान है, इसलिए धन को भी सही जगह पर इन्वेस्ट कीजिए या उसको सही तरीके से मैनेज कीजिए। अपनी वाणी में संयम रखिए, बात करें तो बिल्कुल सही तरीके से सही शब्दों का इस्तेमाल करें। तीसरे भाव में कोई ग्रह नहीं है, तृतीयेश भी लग्न भाव में विराजमान होने के कारण यहाँ पर पराक्रम तो आपका बना रहेगा। जिस काम को करेंगे उसमें कॉन्फिडेंट रहेंगे, बशर्ते हर चीज़ को आप बारीकी से परखें। चौथे भाव में कोई ग्रह नहीं है, चतुर्थेश जो खुद लग्नेश भी हैं वो द्वादश भाव में विराजमान है, तो तबीयत को लेकर थोड़ी गड़बड़ी आ सकती है, स्पेशली बाएं आंख में प्रॉब्लम हो सकता है या बाएं कान में आपको प्रॉब्लम हो सकता है, तो इस बात का आपको अच्छे से ख्याल रखना पड़ेगा। दूसरा, अपने खर्चों को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लग्नेश जब द्वादश भाव में जाते हैं तो खर्चे भी बढ़ जाते हैं। घर के रेनोवेशन में कुछ ज़्यादा पैसे खर्च हो सकते हैं। माता की तबीयत का ख्याल भी अच्छे से रखना पड़ेगा, क्योंकि जब चतुर्थेश द्वादश भाव में जाते हैं तो माता की तबीयत खराब होने की संभावना रहती है, स्पेशली उनके मेडिकल बिल बढ़ सकते हैं। पंचम भाव में कोई ग्रह नहीं है, पंचमेश मंगल जो है वो दशम भाव में विराजमान है, तो ऐसी स्थिति में विद्यार्थीगण अपना काम बहुत फोकस से करेंगे और स्कूल में अपना परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छे तरीके से देंगे। हो सकता है कि एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी में आपको कोई पुरस्कार भी मिले। अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके जो लोग जॉब में हैं वो प्रमोशन भी पा सकते हैं। छठे भाव में कोई ग्रह नहीं है, षष्ठेश द्वादश भाव में विराजमान है, तो ऐसी अवस्था में आपके शत्रुओं का नाश होगा। जो लोग आपको प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं उनको भारी नुकसान हो सकता है। सप्तम भाव में राहु विराजमान है, तो ऐसी अवस्था में पत्नी का डोमिनेशन आपके ऊपर ज़्यादा हो सकता है। पॉसिबिलिटी यह है कि उनकी सहायता से या उनकी हेल्प से आपको इंक्रीमेंट मिले, क्योंकि सप्तम भाव में उच्च का राहु विराजमान है तो ये लाइफ पार्टनर से बहुत कुछ दिलवाते हैं, प्रॉफिट करवाते हैं। अष्टम भाव में कोई ग्रह नहीं, अष्टमेश लग्न भाव में विराजमान होने के कारण अपनी मति को स्थिर रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये शक और डाउट्स के चक्कर में बहुत सारे गलत डिसीजन ले सकता है। अष्टमेश का लग्न भाव में विराजमान होना व्यक्ति के डिसीजन मेकिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इसलिए किसी भी चीज़ को करने से पहले दस बार सोचिए। जो लोग अकल्ट साइंस में हैं या उसमें विश्वास करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, उनके लिए ये योग काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। काफ़ी गहराई और रहस्यमय चीज़ों के बारे में आपको पता लगेगी। नवम भाव में कोई ग्रह नहीं है, नवमेश सूर्य जो है एकादश भाव में विराजमान है, तो भाग्य से पैसे बढ़ सकते हैं, लेकिन सूर्य नीच के होने की वजह से भाग्य भाव थोड़ा सा लो रह सकता है, यानी आप जितना काम करेंगे लगभग उतना आपको इंक्रीमेंट या अपने कर्मों का फल मिल सकता है। दशम भाव में मंगल विराजमान है, तो काम बहुत सारे हैं, बहुत ज़्यादा काम का प्रेशर है। हो सकता है कि इस टाइम आप इतना अच्छा परफॉर्मेंस दे दे कि ये आने वाले टाइम में आपको रिवॉर्ड दे, यानी ये काम करने पे भविष्य में आने वाले टाइम पे आपको और बेटर रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि पंचमेश होकर मंगल जो है वो दशम भाव में विराजमान है, यानी आप अपनी बौद्धिक क्षमता से बहुत सारे काम निपटाएंगे। एकादश भाव में कोई ग्रह नहीं है, एकादशेश द्वादश भाव में विराजमान है, तो ऐसी अवस्था में विदेशों से इनकम हो सकता है। जो लोग नशाग्रस्त हैं या किसी नशे या लत में पड़े हुए हैं, उन लोगों को परेशानी हो सकती है। पॉसिबिलिटी ये है कि और भी ज़्यादा आप इन सब चीज़ों से जूझें, परेशान रहें, तो उसका इलाज ढूंढिए और उस पर काम कीजिए। द्वादश भाव में बुध, शुक्र और गुरु विराजमान हैं, जो कि लग्नेश भी हैं, एकादशेश शुक्र हैं और साथ में दशमेश बुध भी हैं। तो ऐसी अवस्था में विदेशों से काम आ सकते हैं, विदेशों से पैसे आ सकते हैं, यहाँ तक कि आपके खर्चे भी बढ़ सकते हैं, यानी जितना इनकम होगा उतना आपका खर्चा भी बन जाएगा। इसलिए पैसे को सही तरीके से मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। ओवरऑल ये महीना दो बातों का स्पेशली ध्यान रखना है, अपने दिमाग को और अपने मन को बहुत स्थिर रखना है और फोकस एक जगह पे लगा के रखनी है। किसी भी काम को करने से पहले अच्छे से डिसीजन लीजिए, अच्छे से सोच विचार कीजिए। उपाय के तौर पर विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ हर रोज सुनिए, तो उससे कम से कम आपकी मति में स्थिरता बनी रहेगी, जिससे हर काम आप सही से कर पाएंगे। तो ये था धनुराशि धनु लग्न वालों का नवंबर 2019 का महीना। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।